दो स्वागे ताप से भी कैक पर फिर से आपके अपने वोमेंटर चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आउटर एरिया होता है उसमें सेलिंग इंस्टोलेशन कैसे होती है कर सकते है या नहीं सेफ है या नहीं क्या रेट पड़ती है यह सारा का सारा जानेंगे इस वीडियो में तो फिलाल की अगर बात करें तो हमारा लास्ट पैनल रहा गया है सिरफ बाकी जो सेलिंग है देखिए आप सारी की सारी हमने सेलिंग कर दी है और अगर एरिया की बात करें तो यह आउटर एरिया है यह जो कंटी लिवर है वो इंट्री गेट प अगर आप आउटर में PVC सीलिंग करवाना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले अगर आपका उपर छट जो है लंटर की है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो लोहे का जाल बांदा जाएगा उसमें support मैक्सिमम 20 से 25 इंच के बीच में होनी चाहिए और अगर आपका 3 की छट है तीन के नीचे आप PVC सीलिंग करवाना चाहते हो तो उसकी जो support मैं वो भी अपना 20 से 25 इंच के बीच में होनी चाहिए और दूसरी बात उसके बीच में थर्मा कोल जरूर डुलवाएं क्योंकि आजकल पैनल की क्वालिटी है जो वो इस प्रकार से है कि पैनल बहुत ज़्यादा दूफ में अपना नरम हो जाता है और लोक निकलने का खत्रा रहता है और इसके बाद अगर हम आउटर में कलर की बात करें तो आप देखिए हमने यहाँ पर स्टैप वाला पैनल लगाया है इस स्टैप वाला पैनल और वुडन कलर हमने रखा है तो यह बहुत ही बेतरीन लगेगा और जो इसमें लाइटे लगेंगी वो सर्फेस लाइटे लगेंगी सिल्वर या गॉल्डन कलर की हम लाइटे लगा सकते हैं तो यह बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुतरीन अपना सिलिंग दिखाई देगी तो अगर आप आउटर में सिलिंग करवाना चाते हो तो करवा सकते हो बेजी जग अगर कोश्ट की बात करें तो 120 रुपए पर स्केर फूट के हिसाब से आप ये PVC सिलिंग करवा सकते हो और क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है मैंने आपको ये बता दिया तो जब भी आप सिलिंग करवा हो और अगर तीन की सिलिंग के नीचे है तो अपने थर्मा कॉल का यूद जरूर करवाना है जिससे आपकी सिलिंग लॉंग टाइग चलेगी तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ